दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे एट्थ क्लास में साइंस का chapter 5th, जिसका टॉपिक है कोयला और पेट्रोलियम। क्या दोस्तों इसका टॉपिक है कोयला और पेट्रोलियम। हम सभी लोग जानते हैं कि कोयले का किस तरीके से प्रयोग किया जाता है, यानी कि बिजली बनाने में, और पेट्रोलियम यानी कि जितने हम लोग वाहन चलाते हैं वह पेट्रोलियम और डीजल से ही चलते हैं। दोस्तों ये एक ऐसे संसाधन है जिनका अगर कायदे से प्रयोग ना किया जाए तो यह निश्चित समय के बाद इनका कम होना स्वाभाविक है। इसीलिए कहा जाता है कि इन संसाधनों का एक सिस्टमेटिक वे से एक सिस्टम के तहत ही प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों हम आज आपको इस बताएंगे कि कोयला कैसे प्राप्त किया जाता है, इसकी विशेषताएं और पेट्रोलियम की विशेषताएं और यह कैसे प्राप्त किया जाता है। ये सब बताते हुए मैं आपको करवाऊंगा इस चैप्टर के सारे के सारे क्वेश्चन आंसर। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने चैप्टर को, कोयला और पेट्रोलियम, यानी कि कोल एंड पेट्रोलियम इसको इंग्लिश में कहते हैं। हम अपनी मूलभूत आवश्यकताओं के लिए विभिन्न पदार्थों को उपयोग में लाते हैं। इनमें से कुछ प्रकृति में पाए जाते हैं और कुछ का निर्माण मानवीय प्रयासों से किया जाता है। अब देखेंगे हम लोग क्रियाकलाप 5.1। अपने दैनिक जीवन में उपयोग में लाए जाने वाले पदार्थों की एक सूची बनाइए। उनका प्राकृतिक तथा मानव निर्मित वर्गों में आप उनका वर्गीकरण कर सकते हैं। जैसे आप दैनिक जीवन में क्या प्रयोग करते हैं, जैसे आप खाना खाते हैं तो ये कैसे प्राप्त होता है, यह हमें खेतों से प्राप्त होता है फसल के रूप में, फिर उससे गेहूं निकाला जाता है, गेहूं को फिर हम पिसवाते हुए आटे के रूप में आता, आटे से फिर रोटी बनाकर हम खाते हैं। तो इसमें ये चीज़ आपको बतानी है प्राकृतिक रूप से है, ऐसी या बहुत सारी चीज़ें बतानी जो मानव निर्मित हो, यानी कि जैसे व्हीकल्स वगैरह चलाते हैं तो व्हीकल्स क्या होता है, वाहन जैसे हम लोग चलाते हैं, वाहन कोई प्रकृति की देन नहीं, यह मानव निर्मित है। ऐसी वस्तुएं जिनका निर्माण मानव करता है वे सारी की सारी वस्तुएं मानव निर्मित कहलाती हैं। ऐसी वस्तुएं जो हमें प्रकृति से सीधे प्राप्त होती हैं या अप्रत्यक्ष रूप से प्राप्त होती हैं वह प्राकृतिक वस्तुएं कहलाती हैं। तो वही चीज़ आपको क्या करना है। क्या इस सूची में वायु, जल, मृदा और खनिज सम्मिलित हैं, क्योंकि ये सभी प्रकृति द्वारा उपलब्ध कराए जाते हैं। यानी कि दोस्तों ये क्या हो गए, ये एक प्राकृतिक संसाधन हो गए, यानी कि इंग्लिश में इनको नेचुरल रिसोर्सेस कहते हैं। यानी कि ऐसे संसाधन जो हमको प्रकृति से प्राप्त होते हैं। जैसे वायु हमें कहाँ से मिलती, जो आप लोग सांस ले रहे हैं क्या किसी मानव ने बनाई? नहीं दोस्तों, ये प्रकृति में पाई जाती है। इसमें गैसें कौन-कौन सी वातावरण में पाई जाती, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और 1% अदर गैसें। यानी कि वातावरण में 78% नाइट्रोजन है, 21% ऑक्सीजन है।
जो एक परसेंट में है वह अदर गैसें पाई जाती हैं। जल, जल जो कि हम पानी पीने में इस्तेमाल करते हैं, कपड़े धुलने में, घर की साफ सफाई में, गाड़ियों को धुलने में, दैनिक जीवन में जितने भी पानी का हम लोग प्रयोग करते हैं वह एक प्राकृतिक संसाधन है। वाटर क्या है? एक नेचुरल रिसोर्सेस है। मृदा, जैसा कि मिट्टी, हम फसलें कहाँ उगाते हैं? मृदा में ही तो उगाते हैं। तो हम कह सकते हैं फसलें भी क्या होती हैं, भले इनमें मानो अपनी मेहनत लगाता हो, बट ये किस तरीके से आप प्रत्यक्ष रूप से हमें प्राप्त होती, यह भी हमें प्राप्त होती हैं प्रकृति के माध्यम से, क्योंकि जो भी हम फसल पेड़ पौधे उगाते हैं वह सारे के सारे मृदा में ही उगाते हैं। इसलिए इनको हम क्या कहते हैं? प्राकृतिक संसाधन क्या कहते हैं। क्या हम अपने सभी प्राकृतिक संसाधनों का निरंतर उपयोग कर सकते हैं? कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं, सदुपयोग कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों कभी भी इनका दुरुपयोग ना करें। आप एक लॉजिक वाली बात सोचें, अधिक से अधिक आप नीचे से भूमि जल का पानी निकालेंगे और उसे यूँ ही बहा देंगे तो समटाइम्स आफ्टर पाँच से दस साल बाद आप देखेंगे कि जो जल स्तर है, भूमि स्तर है, भौम जल का जो स्तर है वह धीरे धीरे गिरने लगा है। इसीलिए आप देखिए आज से बीस साल पहले जिन हैंड पंपों में आराम से पानी आता था, उस एरिया में आज हैंड पंपों से पानी नहीं आता है। लोगों ने पानी निकालने के लिए समरसेबल लगानी स्टार्ट कर दी है। तो ये चीज़ प्रदर्शित करती है कि इन प्राकृतिक संसाधनों का हम लोग सदुपयोग नहीं कर रहे हैं, दुरुपयोग कर रहे हैं। अगर ज़रूरत 20 लीटर है तो वहाँ पर हम लोग 40 लीटर पानी बर्बाद कर रहे हैं। तो इससे क्या प्राकृतिक संसाधन बर्बाद हो रहे हैं और धीरे-धीरे जब ख़त्म होते जाएंगे तो समस्याएं दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जाएंगी। क्या वायु, जल और मृदा मानवीय क्रियाकलापों द्वारा समाप्त हो सकते हैं? जल के बारे में आप कक्षा सात में पढ़ चुके हैं। क्या जल एक असीमित संसाधन है? दोस्तों बिल्कुल, ये असीमित नहीं बट सीमित है, लेकिन अगर इसका अधिक प्रयोग करेंगे तो दोस्तों निश्चित है कि ये कम हो जाएगा, क्योंकि जो पानी का डिस्ट्रीब्यूशन है पूरे, मान लीजिए पूरी पृथ्वी पर लगभग सत्तर से इकहत्तर परसेंट पानी है, पृथ्वी के दो बटे तीन हिस्से पर पानी है, इसलिए पृथ्वी जो अंतरिक्ष है वह ब्लू कलर की नीली दिखाई पड़ती है। मान लीजिए पृथ्वी पर अपना हंड्रेड परसेंट है टोटल पानी, उसमें कैसा डिस्ट्रीब्यूशन है? नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव यानी कि सत्तानवे दशमलव पाँच जो पानी है वह सागर और महासागरों के रूप में है, जिसका हम लोग पेयजल यानी कि पीने के रूप में प्रयोग नहीं कर सकते, या किसी भी प्रकार का शीतल जल नहीं है, फ्रेश वाटर नहीं है, ताज़ा पानी नहीं है, इसको नहीं पी सकते। बचा दो दशमलव पाँच प्रतिशत, जिसमें में से एक दशमलव पाँच प्रतिशत ध्रुवों और बर्फों के रूप में सुरक्षित है। अब बचा एक परसेंट, एक परसेंट में नदियों में है, झरनों में है, इनमें क्या है, ताज़ा पानी और भूमि के नीचे है। एक परसेंट में नदियों, झरनों और भूमि के नीचे सुरक्षित पानी है। इस तरीके से पानी का डिस्ट्रीब्यूशन है। इसलिए पानी का जब भी उपयोग करें सोच समझकर प्रयोग करें, उसे बर्बाद ना होने दें।
प्रकृति में विभिन्न संसाधनों की उपलब्धता की दृष्टि से प्राकृतिक संसाधनों को व्यापक रूप से दो वर्गों में बांटा जा सकता है। कौन-कौन से? अक्षय प्राकृतिक संसाधन। ये संसाधन प्रकृति में असीमित मात्रा में उपस्थित होते हैं और मानवीय क्रियाकलापों से समाप्त होने वाले नहीं हैं। जैसे उदाहरण सूर्य का प्रकाश, वायु। अगर आपसे पूछा जाए असीमित संसाधन कौन से होते हैं, जिनकी कोई सीमा निश्चित ना हो, यानी कि आप उन्हें अंधाधुंध प्रयोग करें फिर भी वह संसाधन खत्म ना हो, किसी तरीके से गायब ना हो, उनको हम असीमित संसाधन या अक्षय प्राकृतिक संसाधन कह सकते हैं। अक्षय मतलब क्या होता है? जो कभी नष्ट ना हो। इसके उदाहरण आप देखना चाहो तो सूर्य प्रकाश। क्या आप सूर्य प्रकाश को खत्म कर सकते हैं? नहीं कर सकते। इसीलिए आज का ऐसा आ गया है कि लोग सूर्य प्रकाश पर अधिक ध्यान देते हैं, सनलाइट पर ज़्यादा फोकस्ड करते हैं। सौर ऊर्जा का उपयोग करने से क्या होता है कि जो विद्युत है वह कम खर्च आती है, यानी कि उसका प्रयोग बहुत कम हो जाता है, जिससे काफ़ी कुछ सुधार होता है आर्थिक व्यवस्था में। और वायु, वायु क्या है? वायु भी एक अक्षय प्राकृतिक संसाधन का सोर्स है। आप वायु का कितना भी अधिक प्रयोग करें इसका कोई भी नुकसान नहीं है और वायु किसी तरीके से प्रदूषित भी नहीं करती है। पवन चक्की के बारे में आपने सुना होगा, पवन चक्की का उपयोग किया जाता तो वह वायु से ही चलती है दोस्तों। अब देखते हैं हम लोग समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन, यानी कि दोस्तों ऐसे संसाधन जिनका हम उपयोग करें लगातार वो खत्म होते जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, प्रकृति में इन स्रोतों की मात्रा सीमित है, यानी कि लिमिटेड है। अगर एक लीटर है, एक लीटर जल है तो आप एक लीटर ही है, अगर आप उसे अभी पी लें चाहे आप दो दिन तक उसे चलाएं, तो ये क्या एक सीमित संसाधन का एग्जाम्पल है। ये मानवीय क्रियाकलापों द्वारा समाप्त हो सकते हैं। इन संसाधनों के उदाहरण हैं वन, वन्य जीव, खनिज, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि। देखो दोस्तों क्या है ये वन, यानी कि वन सभी लोग फॉरेस्ट जानते हो। आज प्रतिदिन जनसंख्या देश की बढ़ती जा रही है, इवन यूँ कहें पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। भारत की तकरीबन वर्तमान में पॉपुलेशन 140 करोड़ है। जहाँ खेत हुआ करते थे आसपास एरिया में, टाउन के एरिया में, सिटी के एरिया में, आज उन लोगों ने खेत जंगल को कटिंग करके वहाँ पर लोगों ने अपने घर बना लिए हैं, निवास स्थान बना लिए हैं। डे बाय डे पेड़ों की कटिंग हो रही है। वन्य जीव कैसे खत्म हो रहे हैं? जब वन हम प्रतिदिन काटेंगे तो स्वाभाविक है जो जंगली जानवर हैं वह भी अपने जीवन यापन के लिए इधर उधर भागेंगे, इधर उधर भागेंगे। जब उनको रहने की जगह नहीं मिलेगी तो हो सकता है उनका कोई शिकार कर ले या वो भूख प्यास के कारण मर भी सकते हैं। खनि <clears throat> अब बात करें खनिज, तो खनिज क्या, यह भी पृथ्वी से खोद कर निकाले जाते हैं। एल्युमिनियम, लोहा, इनका भी अत्यधिक प्रयोग हो रहा, खोदे जा रहे, निकाले जा रहे। तो जब इनका अत्यधिक उपयोग होगा स्वाभाविक है ये धीरे धीरे खत्म भी हो जाएंगे। कोयला, कोयला भी एक प्रकार का खनिज है जो कि खोद कर निकाला जाता है। कोयला का सबसे अधिक भारत में कुछ प्रयोग किया जाता है तो वह प्रयोग किया जाता है बिजली उत्पादन में।
यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के उत्पादन में हम किसका प्रयोग करते हैं? कोयले का प्रयोग किया जाता है। पेट्रोलियम भी निकाला जाता है नीचे से, ठीक है, तो पेट्रोलियम का लगातार प्रयोग होता जा रहा है। प्राकृतिक गैस जिसको कि सीएनजी बोलते हैं, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, क्या बोलते हैं? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस बोलते हैं। इसमें और भी गैसें होती हैं, मीथेन वगैरह, काफ़ी गैसें मिक्सअप होती हैं। इनका भी अत्यधिक दोहन हो रहा है, प्रयोग हो रहा है, जिससे ये भी संसाधन लिमिटेड होते चले जा रहे हैं। अब हम लोग देखेंगे क्रियाकलाप पाँच दशमलव दो। कुछ पात्र लीजिए, उन्हें पॉपकॉर्न, मूंगफली या भुने हुए चने टॉफियों से भरिए। विद्यार्थियों को सात के समूह में बांट दीजिए। किसके समूह में बांटना है? सात के समूह में दोस्तों बांटना। एक, दो, तीन और चार विद्यार्थी वाले उपसमूह में बांट दीजिए। उन्हें क्रमशः पहली, दूसरी और तीसरी पीढ़ी के रूप में चिन्हित करिए। ये उपसमूह उपभोक्ताओं को निरूपित करते हैं। जनसंख्या में वृद्धि के साथ साथ दूसरी और तीसरी पीढ़ी में उपभोक्ताओं की संख्या अधिक है। प्रत्येक समूह के लिए मेज पर एक पूरा भरा पात्र रख दीजिए। प्रत्येक समूह की पहली पीढ़ी के उपभोक्ताओं से कहिए कि वे अपने समूह के पात्र से वस्तुओं का उपभोग करें। अब प्रत्येक समूह की दूसरी पीढ़ी की भी वैसा ही करने को कहिए। विद्यार्थियों से कहिए कि वे प्रत्येक पात्र में वस्तुओं की उपलब्धता को ध्यान से देखें। यदि पात्र में, पात्रों में कुछ शेष बचा है तो प्रत्येक समूह की तीसरी पीढ़ी का इसका उपयोग करने के लिए कहिए। अब अंतिम रूप से देखिए कि तीसरी पीढ़ी के सभी उपभोक्ताओं को खाने हेतु कुछ मिला या नहीं। यह भी देखिए क्या पात्रों में अब भी कुछ शेष बच गया है। मान लीजिए कि पात्रों के खाद्य पदार्थ कोयले, पेट्रोलियम या प्राकृतिक गैस जैसे समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों को प्रदर्शित करते हैं। प्रत्येक समूह का उपभोग प्रतिरूप भिन्न हो सकता है। क्या किसी समूह की पहली पीढ़ी बहुत अधिक लालची है? हो सकता है कुछ समूह में पहली पीढ़ी आने वाली पीढ़ियों के लिए प्राकृतिक संसाधनों की उपलब्धता के विषय में चिंतित हो। इस अध्याय में हम कोयले, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैसों के गैसों जैसे कुछ समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों के विषय में अध्ययन करेंगे। इनका निर्माण सजीव प्राणियों के मृत अवशेषों अवशेषों का मतलब क्या हुआ? जीवाश्म से होता है, अतः इन्हें जीवाश्मी ईंधन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? हम लोग जीवाश्मी ईंधन भी इसको कहते हैं। आइए दोस्तों अब देखते हैं कोयला। क्या देखते हैं? कोयला। आपने कोयला देखा होगा या इसके बारे में सुना होगा। अभी आपको हम चित्र दिखाएंगे पाँच दशमलव एक। यह पत्थर जैसा कठोर और काले रंग का होता है। कैसा होता है? पत्थर जैसा और काले रंग का होता है। आप सभी लोगों ने कोयला देखा होगा। ये आप लोग चित्र में देख रहे होंगे पाँच दशमलव एक कोयला। चित्र कौन सा है? पाँच दशमलव एक में आप लोग कोयले का चित्र देख रहे होंगे। अगर इसमें हथौड़ा मारेंगे तो ये छोटे-छोटे टुकड़ों में भी बिखर जाएगा।
अब देखते हैं, खाना पकाने हेतु उपयोग आने वाले ईंधनों में कोयला एक है। पहले इसका उपयोग रेल इंजनों को चलाने के लिए भाप बनाने में होता था। इसका उपयोग तापीय शक्ति संयंत्रों में विद्युत उत्पन्न करते हेतु भी किया जाता है। यानी कि हमने आपको पहले बताया था, कोयले का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता विद्युत उत्पन्न करने में, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी को उत्पादित करने में इसका उपयोग किया जाता है। कोयले का उपयोग विभिन्न उद्योगों में ईंधन के रूप में भी किया जाता है। अब हम लोग देखेंगे क्या कोयले की कहानी, यानी कि हमें पढ़ना है कोयले की स्टोरी। आइए दोस्तों देखते हैं कोयला हमें कहाँ से प्राप्त होता है और ये कैसे बनता है। देखिए, लगभग 300 मिलियन वर्ष पूर्व पृथ्वी पर निचले जलीय क्षेत्रों में घने वन थे। बाढ़ जैसे प्राकृतिक प्रक्रमों के कारण ये वन मृदा के नीचे दब गए। उनके ऊपर अधिक मृदा जम जाने के कारण वे संपीड़ित हो गए। जैसे जैसे वे गहरे होते गए, उनका ताप भी बढ़ता गया। उच्च दाब और उच्च ताप पर पृथ्वी के भीतर मृत पेड़ पौधे धीरे धीरे कोयले में परिवर्तित हो गए। कोयले में मुख्य रूप से कार्बन होता है। मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन को कार्बनीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? हम लोग कार्बनीकरण कहते हैं, जो बहुत धीरे धीरे परिवर्तन हो रहा है, यानी कि उसको परिवर्तित होने में हजार पाँच सौ, सौ साल इतने वर्ष का वक्त भी लग सकता था। वह कोयला, पेट्रोलियम या विभिन्न प्रकार के खनिजों में परिवर्तित हो जाता है। क्योंकि यह वनस्पति के अवशेषों से बना है, अतः कोयले को जीवाश्म ईंधन भी कहते हैं। चित्र पाँच दशमलव दो में एक कोयले की खान को दिखाया गया है। ये देखिए दोस्तों, कोयले की खान रही, देख रहे होंगे आप लोग। चित्र पाँच दशमलव दो कोयले की एक खान। और आप सभी लोग जानते हैं कि कोयले की खान सबसे फेमस कहाँ की है? पश्चिम बंगाल की है, है कि नहीं दोस्तों? तो वहाँ पर कोयले के बहुत ज़्यादा संसाधन हैं और वहाँ खुदाई लगातार चलती रहती है। अब देखिए, वायु में गर्म करने पर कोयला जलता है और मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न करता है। यानी कि दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए जब कोयला जलता है तो कौन सी गैस उत्पन्न करता, तो वह मैं मेरा दोस्तों आप क्या बताओगे? तो वह गैस उत्पन्न करता है कार्बन डाइऑक्साइड, जिसका कि सूत्र होता है सी ओ टू। उद्योग में कोयले के प्रक्रमण द्वारा कुछ उपयोगी उत्पाद प्राप्त किए जाते हैं, जैसे कोक, कोलतार और कोयला गैस इत्यादि। क्या क्या प्राप्त होते हैं? कोक, कोलतार और कोयला गैस इत्यादि प्राप्त होते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे कोक क्या होता है। यह एक कठोर, सरंध्र और काला पदार्थ है। यह कार्बन का लगभग शुद्ध रूप है। कोक का उपयोग इस्पात के औद्योगिक निर्माण और बहुत से धातुओं के निष्कर्षण में किया जाता है। कोक का अगर उपयोग पूछा जाए किसमें किसमें कर, करते हैं? औद्योगिक निर्माण और धातुओं को निकालने में भी कोक का अहम रोल होता है।
अब देखेंगे हम लोग कोलतार। ये एक अप्रिय गंध वाला काला गाढ़ा द्रव होता है। कैसा? अप्रिय गंध वाला। इसी कोलतार को हम लोग डामर भी कहते हो। क्या कहते हो इसको? डामर भी कहा जाता है। अभी आपको हम चित्र भी दिखाएंगे। चित्र पाँच दशमलव तीन, यह रहा कोलतार। इसको आप रोड वगैरह में भी देखते होंगे, बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। क्या होता है, यह कोलतार होता है, अजीब सी इसमें एक स्मेल होती है, बट वो स्मेल इतनी बुरी नहीं होती, बट होती अप्रिय गंध है। देखिए दोस्तों, यह लगभग 200 पदार्थों का मिश्रण होता है। कितने पदार्थों का? लगभग 200 पदार्थों का मिश्रण होता है। कोलतार से प्राप्त उत्पादों का उपयोग प्रारंभिक पदार्थों के रूप में दैनिक जीवन में काम आने वाले विभिन्न पदार्थों के औद्योगिक निर्माण तथा उद्योगों जैसे संश्लेषित रंग, औषधि, विस्फोटक, सुगंध, प्लास्टिक पेंट, फोटोग्राफिक सामग्री, फोटोग्राफिक सामग्री, छत निर्माण सामग्री आदि में होता है। रोचक तथ्य यह है कि मौत और अन्य कीटों को भगाने हेतु प्रयोग में लाई जाने वाली नेफ्थलीन की गोलियां भी कोलतार से ही प्राप्त की जाती हैं। यानी कि दोस्तों जो हम कीट वगैरह भगाते हैं उसमें जो नेफ्थलीन की गोलियां होती हैं उसमें भी क्या मिक्सअप होता है, उसमें भी दोस्तों डामर और ये कोलतार मिक्सअप होता है। आइए अब देखते हैं, आजकल पक्की सड़कों के निर्माण में कोलतार के स्थान पर एक पेट्रोलियम उत्पाद बिटुमेन का प्रयोग किया जाता है। यानी कि दोस्तों जब पहले सड़कें बनती थीं उनमें ज़्यादातर किसका उपयोग होता था? कोलतार का। बट अब कुछ शुद्धिकरण मॉडिफाई हुआ है, आधुनिकीकरण हुआ है, तो उससे क्या हो गया, उससे एक पेट्रोलियम का उत्पाद आ गया जिसको बोलते हैं बिटुमेन, उसका भी पक्की सड़कों में प्रयोग किया जाता है। अब हम लोग देखेंगे कोयला गैस। क्या देखेंगे? कोयला गैस। कोयले के प्रक्रमण, प्रक्रमण द्वारा कोक बनाते समय कोयला गैस प्राप्त होती। ये कोयला प्रक्रमण संयंत्रों के, संयंत्रों के निकट स्थापित बहुत से उद्योगों में ईंधन के रूप में उपयोग की जाती है। अब हम लोग देखेंगे ये येलो ब्रैकेट में, येलो बॉक्स में क्या दिया गया। लंदन में 1810 में तथा न्यूयॉर्क में 1820 के आसपास कोयला गैस का उपयोग प्रथम बार सड़कों पर रोशनी के लिए किया गया था। आजकल इसका उपयोग रोशनी के बजाय ऊष्मा के स्रोत में, ऊष्मा के स्रोत के रूप में भी किया जा रहा है। आइए दोस्तों अब देखते हैं पेट्रोलियम। क्या देखते हैं? पेट्रोलियम। और पेट्रोलियम का उपयोग आप सभी लोग जानते हैं, लगभग जितने व्हीकल चलते हैं वो पेट्रोलियम और डीजल से ही चलाए जाते हैं। बट अब थोड़ा सा चेंज हुआ, सीएनजी से भी हो गए हैं। बट अभी टेस्ला ने एक चीज़ और लॉन्च कर दी है, वो इलेक्ट्रिसिटी कार को भी लॉन्च करेगा। कुछ स्कूटी बाइक्स ऐसी भी आती हैं जिनको आप चार्ज करके भी चलाते हो, यानी वो बैटरी आधारित भी आ गई हैं। आप जानते हैं कि ईंधन के रूप में पेट्रोल का उपयोग हल्के स्वचालित वाहनों जैसे मोटरसाइकिलों, स्कूटरों और कारों में होता है। भारी मोटर वाहनों जैसे ट्रकों और ट्रैक्टरों को चलाने के लिए डीजल काम आता है। आज से आप लोग माइंड सेट कर लें कि जितने हल्के वाहन होते हैं उन सब में क्या पड़ता है, पेट्रोल पड़ता है। जो हैवी व्हीकल्स होते हैं, भारी वाहन होते हैं, उन सब में डीजल पड़ता है। ये ईंधन प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त होते हैं जिसे पेट्रोलियम कहते हैं। पेट्रोलियम शब्द की उत्पत्ति पेट्रा, जिसका मतलब चट्टान होता है, एवं ओलियम तेल से हुई है, क्योंकि जमीन के नीचे की चट्टानों के मध्य से यह निकाला जाता है। अभी आपको हम चित्र दिखाएंगे पाँच दशमलव चार। आगे देखिए, क्या आप जानते हैं कि पेट्रोलियम गैस कैसे बनता है? पेट्रोलियम का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीवों से हुआ है। जब ये जीव मृत हुए, इनके शरीर समुद्र के पेंदे में जाकर जम गए और फिर रेत तथा मिट्टी की तहों द्वारा ढक गए। लाखों वर्षों में वायु की अनुपस्थिति, उच्च ताप और उच्च दाब ने मृत जीवों को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में परिवर्तित कर दिया। अगर आपसे पूछा जाए कि पेट्रोलियम मुख्यतः हम लोग कैसे प्राप्त करते हैं, तो ये हमें समुद्र की गहराइयों से प्राप्त होता। जब समुद्र में कोई ए, क्या हो जीव, जैसे नीली व्हेल है, तीस हाथियों के बराबर वेट होता, यह मर जाए, नीचे दफन होती चले जाए, इसके ऊपर मिट्टी आ जाए, रेत आ जाए और इसमें वायु वगैरह ना पहुंच पाए, इसका टेम्परेचर भी हाई हो जाए, तो क्या होगा? लगभग कुछ समय बाद सौ, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ, हज़ार साल के अंतराल में ये पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में परिवर्तित हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों, ये रहा चित्र पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस के भंडार। ये देखिए दोस्तों किस तरीके, ये कुआं रहा, कुआं रहा और इसमें क्या गैस दिखाई पड़ रही है, तेल भी दिखाई पड़ रही है और ये जल भी इसमें मिलेगा। लगभग सब चीज़ें होती हैं। अप्रवेश चट्टान, क्या बोलते हैं इनको? अप्रवेश चट्टान बोलते हैं। यह तलाशय चट्टान है। इस तरीके से देख लीजिए, ये एक आपका फिगर, ये फिगर दिया गया किसका? पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस के भंडारण का। यानी कि इस तरीके से ये एक संसाधन होता, फिर इसको मनुष्य निकालता और उपयोग में लाता है। देखिए चित्र पाँच दशमलव चार जैसा कि आपने देखा, जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के भंडारों को दर्शाता है। आप देख सकते हैं कि पेट्रोलियम तेल और गैस की परत जल की परत के ऊपर है, ऐसा क्यों है? याद करिए कि तेल और गैस जल से हल्के होते हैं। क्या होते हैं? हल्के होते हैं। आप इसको प्रैक्टिकल भी कर सकते हो। बाल्टी में पानी भरिए और थोड़ा सा उसमें तेल डालिए, तो क्या होगा? जो तेल है वह पानी के फर्श पर तैरेगा और इसमें क्या होता है, यह मिश्रित नहीं होता। अब देखिए येलो बॉक्स में क्या दिया गया। विश्व का पहला तेल का कुआं पेनसिल्वेनिया में, कहाँ पे है? पेनसिल्वेनिया अमेरिका में अठारह सौ उनसठ में प्रवेदित यानी कि ड्रिल किया गया था, खोदा गया था। कहाँ पर? अगर आपसे पूछा जाए विश्व का सबसे पहला कुआँ कौन सा है? पेनसिल्वेनिया है, जो कि अमेरिका में अठारह सौ उनसठ में खोदा गया था। आठ वर्ष बाद यानी कि अठारह सौ सड़सठ में असम के माकुम, कौन से? असम के माकुम नामक स्थान पर तेल का पता चला। भारत में तेल असम, गुजरात, बॉम्बे हाई और गोदावरी तथा कृष्णा नदियों के बेसिन में पाया जाता है। बेसिन क्या होता है? बेसिन मतलब उसका तली वाला हिस्सा होता है। आइए अब देखते हैं पेट्रोलियम का परिस-, परिष्करण। पेट्रोलियम गहरे रंग का तेली द्रव है, इसकी गंध अप्रिय होती है। ये विभिन्न संघटकों जैसे पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन मोम आदि का मिश्रण होता है। पेट्रोलियम में विभिन्न संघटकों, जिसको हम प्रभाजों भी बोलते हैं या भाग भी बोलते हैं, उससे क्या होता है, को पृथक करने का प्रक्रम परिष्करण कहलाता है। परिष्करण का सीधा मतलब होता है कि सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल को निकालना, बाकी उसके साथ जो भी तत्व हैं उनको हमें अलग कर देना। यह कार्य पेट्रोलियम परिष्करणी में संपादित किया जाता है। चित्र आप लोग देख रहे हैं पाँच दशमलव एक में। किसमें देख रहे हैं आप लोग? चित्र पाँच दशमलव पाँच में देख रहे हैं। ये देखिए पेट्रोलियम परिष्करणी, यानी कि पेट्रोलियम शुद्धिकरण की, पेट्रोलियम को निकालने वाली ये एक फैक्ट्री है। और दुबई क्या है? दुबई इसीलिए लगभग सबसे अमीर देश गिना जाता है क्योंकि वहाँ पेट्रोलियम यानी कि तेल के कुओं के बहुत सारे कुएं हैं, इसीलिए वहाँ के लोग क्या हैं, बहुत अधिक रिच हैं। अब देखिए आगे, पेट्रोलियम के विभिन्न संगठक, संगठ, संगठक और उनके उपयोग सारणी पाँच दशमलव एक में दिए गए। आइए दोस्तों हम लोग इस सारणी को देखते हैं। ये रहा पेट्रोलियम के विभिन्न संगठक और उनके उपयोग। देखिए द्रवित पेट्रोलियम गैस, जिसको एलपीजी कहते हैं, क्या कहते हैं? Liquefied petroleum gas. इसका क्या होता है? घरों और उद्योगों में ईंधन के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। कहाँ उपयोग करते हैं? आप लोग देखते होंगे अपने घर में एलपीजी का सिलेंडर ही प्रयोग में किया जाता है। उसमें कौन सी गैस होती है? एलपीजी होती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस इसको इंग्लिश में कहते हैं। अब देखो पेट्रोल, पेट्रोल कहाँ उपयोग करते हैं? मोटर ईंधन, शुष्क धुलाई के लिए विलायक, इनकी जितने हल्के वाहन हैं उस सब में हम लोग पेट्रोल का उपयोग करते हैं। मिट्टी का तेल देख लो, स्टोव, लैंप और जेट वायुयान के लिए ईंधन का कार्य करता है। ध्यान रखिए, स्टोव तो आप लोग जानते होंगे, लैंप भी जानते होंगे, बट आप शायद बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्होंने सुना होगा जेट वायुयान के लिए भी मिट्टी के तेल का उपयोग किया जाता। और सोडियम को भी हम किसमें सुरक्षित करते हैं? सोडियम को भी मिट्टी के तेल में ही सुरक्षित करते हैं। अब देखेंगे डीजल। डीजल किस समय प्रयोग करते हैं? भारी मोटर वाहनों और विद्युत जनित्रों के लिए ईंधन, यानी कि जितने हैवी व्हीकल्स होते हैं, ट्रक देख लो, ट्रैक्टर देख लो, इस समय क्या प्रयोग करते हैं? डीजल का उपयोग किया जाता है। अब स्नेहक तेल यानी कि स्नेहन या खुशबू के लिए प्रयोग किया जाता है। पैरामिन पैराफिन मोम, यह किसमें प्रयोग करते हैं? मरहम, मोमबत्ती, वैसलीन आदि में। आपसे पूछा जाए जो वैसलीन आप लोग प्रयोग करते हैं उसमें क्या उपयोग होता है, तो उसमें होता है पैराफिन मोम। कौन सा? पैराफिन मोम का उपयोग होता है। अब देखो बिटुमेन, बिटुमेन किसमें उपयोग होता है? पेंट एवं सड़क निर्माण में। किसमें? पेंट एवं सड़क निर्माण में इसका उपयोग होता है। आगे देखिए दोस्तों, सारणी आप लोगों ने देख ली। अब हम लोग देखेंगे कि यह येलो बॉक्स में क्या दिया गया है। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस से अनेक उपयोगी पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं, इन्हें पेट्रो रसायन कहते हैं। क्या कहते हैं? इन्हें हम लोग पेट्रो रसायन कहते हैं। इनका उपयोग अपमार्जक रेशे जैसे पॉलीस्टर, नाइलॉन, एक्रिलिक आदि यानी कि पॉलीथीन और अन्य मानव निर्मित प्लास्टिक आदि के औद्योगिक निर्माण में किया जाता है। प्राकृतिक गैस से प्राप्त हाइड्रोजन गैस का उपयोग उर्वरकों यानी कि यूरिया के उत्पादन हेतु किया जाता है। अपने बहुत अधिक बहुत अधिक व्यावसायिक महत्व के कारण पेट्रोलियम को काला सोना भी कहा जाता है। पेट्रोलियम को क्या कहते हैं? ब्लैक गोल्ड भी कहते हैं। आइए अब हम लोग पढ़ते हैं प्राकृतिक गैस, जिसको कि बोलते हैं सीएनजी, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। क्या बोलेंगे इसको? संपीड़ित प्राकृतिक गैस इसको हिंदी में बोलते हैं। देखिए दोस्तों, प्राकृतिक गैस एक बहुत महत्वपूर्ण जीवाश्म ईंधन है क्योंकि इसका परिवहन पाइपों द्वारा सरलतापूर्वक हो जाता है। प्राकृतिक गैस को उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी कि सीएनजी के रूप में भंडारित किया जाता है। सीएनजी का उपयोग ऊर्जा उत्पादन हेतु किया जाता है। अब इसका उपयोग परिवहन वाहनों में ईंधन के रूप में भी किया जा रहा है क्योंकि यह कम प्रदूषणकारी है। ये एक स्वच्छ ईंधन है। कैसा है? यह एक क्या है? स्वच्छ ईंधन है। सीएनजी का अधिक लाभ यह है कि इसे घरों और कारखानों में सीधा जलाया जा सकता है, जहां इसकी आपूर्ति पाइपों के माध्यम से भी की जाती है। पाइपलाइनों का ऐसा जाल बड़ोदरा यानी कि गुजरात, दिल्ली के कुछ भागों और अन्य स्थानों पर भी उपलब्ध है। प्राकृतिक गैस का उपयोग प्रारंभिक पदार्थ के रूप में बहुत से रसायनों और उर्वरकों के औद्योगिक निर्माण में किया जाता है। भारत में प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार हैं। हमारे देश में प्राकृतिक गैस त्रिपुरा, ध्यान रखिएगा कहाँ पर? सीएनजी त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र और कृष्णा गोदावरी डेल्टा में पाई जाती है। कहाँ कहाँ? त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र और कृष्णा गोदावरी डेल्टा में पाई जाती क्या? CNG compressed natural gas.
क्या प्रयोगशाला में मृत जीवों से कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस बनाई जा सकती है? नहीं, इनका बनना एक बहुत धीमा प्रक्रम है और इनके बनने की परिस्थितियाँ प्रयोगशाला में उत्पन्न नहीं की जा सकती। यानी कि इसको बनने में लगभग 100, 200, 500 या हज़ार वर्ष का भी समय दोस्तों लग जाता है, इसलिए इनको हम लोग लैब में नहीं बना सकते। अब हम लोग पढ़ेंगे कुछ प्राकृतिक संसाधन सीमित हैं। क्या पढ़ना है? कुछ प्राकृतिक संसाधन सीमित हैं। आपने इस अध्याय के प्रारंभ में पढ़ा है कि कुछ प्राकृतिक संसाधन जैसे जीवाश्म ईंधन, वन, खनिज आदि समाप्त होने वाले होते हैं। आप जानते हैं कि कोयला और पेट्रोलियम जीवाश्म ईंधन है। मृत जीवों के ईंधन में परिवर्तन के लिए लाखों वर्ष का समय लग जाता है। दूसरी ओर इनके ज्ञात भंडार कुछ सौ वर्ष और चलने वाले हैं। इसके अतिरिक्त इन ईंधनों का जलना वायु प्रदूषण का प्रमुख कारण है। इन सबका विश्व ऊष्मन से भी है। अतः यह आवश्यक है कि हम इन ईंधनों का उपयोग तभी करें जब नितांत आवश्यक हो, यानी कि बहुत ज़रूरत हो। इसके परिणाम स्वरूप पर्यावरण बेहतर बना बनेगा, विश्व ऊष्मन का कम खतरा रहेगा, यानी कि विश्व में जो गर्मी है वो थोड़ी सी कम होगी और ईंधनों की उपलब्धता लंबे समय समय तक रहेगी। यानी अपने पास जो ईंधन है वह बहुत समय तक सुरक्षित रहेंगे और अपनी आने वाली पीढ़ी भी उसका प्रयोग कर पाएँगी। भारत में पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, जिसको कि पी सी आर ए कहते हैं, लोगों को सलाह देती है कि गाड़ी चलाते समय किस प्रकार पेट्रोल डीजल बचाएँ और उनके गुण क्या हैं। देखिए कुछ बातें हैं, ध्यान रखें आप लोग। जहाँ तक संभव हो गाड़ी समान और मध्यम गति से चलाइए। यातायात लाइटों पर अथवा जहाँ आपको प्रतीक्षा करनी हो गाड़ी का इंजन बंद कर दीजिए। टायरों का दाब सही रखिए और गाड़ी का नियमित रख रखाव सुनिश्चित करिए। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे क्या क्या, अब देखेंगे हम लोग इस चैप्टर के कुछ प्रमुख शब्द। देखिए कोयला, कोयला गैस, कोलतार, कोक, जीवाश्म ईंधन, प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम और पेट्रोलियम परिष्करणी। सारे के सारे शब्द मैंने आपको इस चैप्टर में समझाए हैं। अगर ज़रूरत हो आप फिर इसको देखकर समझ सकते हैं पीछे जाकर। दोस्तों अब वक्त आ गया है कि आपने पूरा जो चैप्टर पढ़ा है उसको रिवाइज करने का। दोस्तों तो आप पूरा दिमाग एकदम कंसंट्रेट करके पूरा दिमाग आप इधर लगाइए, मैं पूरे चैप्टर को रिवाइज करके आपको बताता हूँ। कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन है, यानी कि ये क्या क्या है, ये क्या कहलाएंगे तीनों चीज़ें, कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, इनको हम जीवाश्म ईंधन बोलते हैं। जीवाश्म ईंधन का मतलब होता है ये जीवों से प्राप्त किया हुआ है ईंधन।
जीवाश्म ईंधन का निर्माण सजीवों के मृत अवशेषों से लाखों वर्ष पूर्व हुआ था। कितना वक्त लगता है? लाखों वर्ष का टाइम इसमें लग जाता है। जीवाश्म ईंधन समाप्त होने वाले संसाधन हैं। जीवाश्म ईंधन क्या है? अगर इनका अत्यधिक दोहन किया जाएगा, सदुपयोग ना करके दुरुपयोग किया जाएगा, तो कुछ समय बाद यानी कि क्या हो जाएगी, ईंधन समाप्त होने लगेंगे। कोक, कोलतार और कोयला गैस, कोयले से प्राप्त उत्पाद, पेट्रोलियम के परिष्करण परिष्करण से पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, पैराफिन मोम, स्नेहक तेल आदि प्राप्त होते हैं। कोयले और पेट्रोलियम के संसाधन सीमित हैं, हमें इनका न्यायोचित उपयोग करना चाहिए। यानी कि दोस्तों जो कोयला है, पेट्रोलियम है, प्राकृतिक संसाधन, ये कैसे संसाधन है, ये सारे के सारे लिमिटेड हैं। अगर इनका हम सही से उपयोग नहीं करेंगे दोस्तों तो कुछ समय बाद ये ख़त्म भी हो जाएंगे। इसलिए क्या करना चाहिए, जब ज़रूरत हो तभी इनका प्रयोग करें अथवा इनको व्यर्थ ही ना जाने दें। अपना एक जल भी संसाधन है, इसका भी हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जब भी कोई समस्या मेट्रो सिटी में होती है तो पानी, उसमें में से एक पानी की भी समस्या होती है। आइए मेरे प्यारे दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं हम लोग अभ्यास, यानी कि अभ्यास प्रश्न करते हैं। अब इसकी एक्सरसाइज कंप्लीट करते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, सीएनजी और एलपीजी का ईंधन के रूप में उपयोग करने के क्या-क्या लाभ हैं। सीएनजी और किसका, एलपीजी का। देखो किसमें किसमें उपयोग करते हैं, एलपीजी और सीएनजी दोनों ही जलने के बाद लगभग कोई राख कण नहीं छोड़ते, यानी किसी भी तरीके का ये कार्बन नहीं छोड़ते हैं, तो प्रदूषण नहीं होगा। और एक विशेषता बता दें, यह हमें आसानी से मिल जाते हैं और एक सस्ती कीमत पर भी ये हमें उपलब्ध होते हैं, इसलिए सीएनजी और एलपीजी का उपयोग लोग करना पसंद करते हैं। और देखिए एलपीजी का क्या रोल है, जिसको, जिसका फुल फॉर्म होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। इसका उपयोग हम लोग घर पर भी करते हैं और औद्योगिक स्तर पर भी करते हैं, होटल्स वगैरह में भी इसका प्रयोग किया जाता है, स्पेशली किचन में करते हैं कि नहीं लोग करते हैं। रोड किनारे भी जो छोटे-छोटे से होटल्स ढाबे होते हैं उनमें भी इसका उपयोग लोग करते हैं। फिर क्या होता है, एलपीजी और सीएनजी दोनों को हम लोग आराम से सुरक्षित रख सकते हैं तथा इनका वाहन करना भी आसान होता है। यानी कि दोस्तों आराम से इधर उधर इनको ले जा सकते हैं। और सीएनजी से क्या होता है कि जिसको बोलते हैं कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, इसका वाहनों में भी प्रयोग किया जाता है। और वाहनों में इसलिए उपयोग किया जाता है क्योंकि यह किसी भी प्रकार का प्रदूषण नहीं करते हैं। लोग अब सीएनजी की जगह एलपीजी का भी उपयोग करते हैं और दोनों गैसें किसी भी प्रकार का नहीं तो जलने के बाद प्रदूषण या कार्बन छोड़ती हैं, इसलिए इन गैसों का उपयोग करना अधिक लाभकारी होता है देन पेट्रोलियम और डीजल की अपेक्षा।
अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर दो, पेट्रोलियम का कौन सा उत्पाद सड़क निर्माण हेतु उपयोग में लाया जाता है? बिल्कुल दोस्तों, तो उसका जो नाम है वह होता है बिटुमेन। क्या होता है? बिटुमेन सड़क निर्माण हेतु उपयोग किया जाने वाला पेट्रोलियम का उत्पाद है। दोस्तों हम आपको बता दें, जब पहले सड़कें बनती थी लगभग पंद्रह बीस साल पहले, तो उसमें ज़्यादातर उपयोग किया किया जाता था, कोल तार का उपयोग लोग करते थे, जिसको कि शुद्ध भाषा में डामर कहते हैं। लेकिन वक्त बदला, धीरे धीरे एक पेट्रोलियम का उत्पाद खोजा गया जिसका नाम है बिटुमेन। अब बिटुमेन का भी सड़क निर्माण में बहुत अधिक मात्रा में उपयोग किया जाता है। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे तीन नंबर, वर्णन कीजिए मृत वनस्पति से कोयला किस प्रकार बनता है, यह प्रक्रम क्या कहलाता है। देखिए दोस्तों, हम डायरेक्ट इसी बुक का ही आंसर बताएंगे। लगभग 300 मिलियन वर्ष पहले पृथ्वी के पास कम आर्द्र भूमि क्षेत्र में घने जंगल थे। कैसे थे? बहुत अधिक घने जंगल थे। प्राकृतिक प्रक्रियाओं के कारण, यानी कि नेचर में जो धीरे धीरे चेंजमेंट हुआ उसके कारण क्या बाढ़ आई, ठीक है, बाढ़ आदि से क्या हुआ, ये जंगल थे जो मिट्टी के नीचे दब गए, मिट्टी के नीचे दबते चले गए, दबते चले गए, हजारों वर्ष तक, लाखों वर्ष तक वहीं पर दबे रहे। अधिक मिट्टी दबा होने के कारण देखो वो धीरे धीरे सिकुड़ते चले गए, संपीड़ित होते गए, और वहाँ पर क्या हवा भी अनुपस्थित हो गई, ताप भी बढ़ने लगा। जैसे जैसे वे गहरे होते गए, क्या होगा, गहरे होने पर उनका ताप बढ़ेगा, ताप बढ़ेगा, हाई हाई प्रेशर हो जाएगा, यानी कि उच्च दाब होगा। और फिर क्या होगा, धीरे धीरे ये कोयले, ये क्या मृत धीरे धीरे किस में परिवर्तित हो जाएंगे, कोयले में परिवर्तित हो जाएंगे। किस में परिवर्तित हो जाएंगे, कोयले में यह परिवर्तित हो जाएंगे। कोयले से हम लोग क्या मुख्य रूप से कार्बन होता है, कोयला क्या होता है, स्पेशली इसको हम बोल सकते हैं ये एक कार्बन होता है। इसलिए इसे मृत वनस्पतियों को कोयले में बदलने की इस प्रक्रिया को हम लोग कार्बनीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्बनीकरण। यानी कि कोई मृत जीव धीरे धीरे जब कोयले में परिवर्तित हो जाता है तो इस क्रिया को हम लोग कार्बनीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्बनीकरण कहते हैं। आइए दोस्तों अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार। क्या देखेंगे? क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। किसकी पूर्ति करनी? रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। का नंबर देखिए, कोयला तथा पेट्रोलियम जीवाश्म ईंधन है। क्या क्या? कोयला भी पेट्रोलियम भी जीवाश्म ईंधन आते, इसमें प्राकृतिक गैस भी दोस्तों आती है। जीवाश्म का मतलब होता है वह ईंधन जो जीवों से प्राप्त किया जाता है, उनके मरने के बाद उनके शरीर से एक लंबे प्रोसेस के बाद, लंबी प्रक्रिया के बाद प्राप्त किया जाता है, उसे हम लोग जीवाश्म ईंधन कहते हैं। खा नंबर देखो, पेट्रोलियम के विभिन्न संगठकों को पृथक करने का प्रक्रम संशोधन कहलाता है। क्या बोलते हैं इसको? संशोधन कहते हैं, यानी कि उसको हम क्या करते हैं? सुरक्षित करके अलग-अलग करके हम उनका उपयोग करते हैं। क्या करते हैं? अलग-अलग कर देते हैं। भाई पेट्रोलियम तो अकेले निकलता नहीं, उसके साथ विभिन्न प्रकार के पदार्थ निकलते हैं। उन पदार्थों को अलग करने, करने की क्रिया को हम लोग संशोधन कहते हैं। गा नंबर देखो, वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषण ईंधन है सीएनजी। क्या है सीएनजी? मतलब होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, यानी कि संपीड़ित प्राकृतिक गैस भी इसको कहते हैं। आप लोग सीएनजी का फुल फॉर्म जरूर याद रखें, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस इसको कहते हैं। आइए दोस्तों अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, निम्नलिखित कथनों के सामने सत्य और असत्य लिखना। बिल्कुल दोस्त लिखेंगे, क्यों नहीं लिखेंगे। अब देखते हैं का नंबर, जीवाश्म ईंधन प्रयोगशाला में बनाए जा सकते नहीं, असत्य है, क्योंकि बेटा इनको बनने में वक्त लगता है लाखों वर्ष, तो लाखों वर्ष कौन सी लैब बनी रहेगी? कौन व्यक्ति एक लाख या सौ, तीन सौ, पाँच सौ वर्ष जिएगा जो जीवाश्म प्रयोगशाला में बनाए जाएंगे? यह एक प्राकृतिक प्रक्रिया के अंतर्गत ही बनते हैं। अब देखो खा नंबर, पेट्रोल की अपेक्षा सीएनजी अधिक प्रदूषण ईंधन है, असत्य, क्योंकि पेट्रोल अधिक पोल्यूशन क्रिएट करता है ना कि सीएनजी। ध्यान रखिएगा आप लोग, तो यह कथन असत्य हो जाएगा। गा नंबर देखो, कोक कार्बन का लगभग शुद्ध रूप है, यह सत्य है। घा नंबर देखो, कोलतार विभिन्न पदार्थों का मिश्रण, बिल्कुल लगभग 200 पदार्थों का यह मिश्रण होता है कोलतार। कोलतार का पहले सड़क में प्रयोग करते थे, अब धीरे-धीरे इसका स्थान ले लिया है एक पेट्रोलियम का उत्पाद है जिसको बिटुमेन कहते हैं, उससे अब सड़कों का निर्माण होने लगा है। अगला नंबर देखो, मिट्टी का तेल एक जीवाश्म ईंधन नहीं, असत्य। मिट्टी के तेल भी कैसा, एक जीवाश्म ईंधन ही होता है। अब हम लोग देखेंगे क्या, देखेंगे छह नंबर, समझाइए जीवाश्म ईंधन समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन क्यों हैं। बिल्कुल दोस्तों, ये बनते कैसे इसको आप समझ लो। ये बनते जैसे पेड़ पौधे या विभिन्न प्रकार के जानवर क्या हो, धीरे धीरे ये मर जाएं, इनकी डेथ हो जाए और ये भूमि के नीचे दब जाएं। ये दबे रहें लाखों वर्ष तक, वहाँ का टेम्परेचर बढ़ेगा, दाब भी बढ़ेगा, वायु की अनुपस्थिति रहेगी, फिर ये धीरे धीरे किसमें परिवर्तित हो जाएंगे, जीवाश्म ईंधन में। और ये कैसे होंगे, लिमिटेड होते हैं। मृत पौधों और जानवरों के अवशेषों पर उच्च तापमान और उच्च दबाव से लाखों वर्षों की अवधि में जीवाश्म ईंधन बनता है। जीवाश्म ईंधन वो प्राकृतिक संसाधन है जिन्हें थोड़े समय में दोबारा हम नहीं बना सकते, यानी कि इसे 150 वर्ष में नहीं बना सकते। इसको बनने में 500, 600, 1000, लाखों वर्ष का समय लगता है। अतः यह एक बहुत धीमी प्रक्रिया है। इसे क्या करेंगे, इसका सही तरीके से उपयोग ना करने पर दोस्तों ये धीरे-धीरे संसाधन कम होने लगे हैं।
अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात, कोक के अभिलक्षणों और उपयोगों का वर्णन कीजिए। कोक क्या होता है? एक कठोर, सरंध्र और काला पदार्थ होता है। ये कोयले कोयले के विनाशकारी आसवन द्वारा निर्मित होता है। किसके द्वारा? कोयले के विनाशकारी आसवन के द्वारा यह निर्मित किया जाता है। देखिए, इसका उपयोग धातुओं के निष्कर्षण के लिए किया जाता है, यानी कि धातुओं को निकालने में भी इसका उपयोग किया जाता है। यह बहुत कम या बिल्कुल धुआं नहीं देता है, यानी कि लगभग किसी भी प्रकार का कोई पोल्यूशन नहीं करता है। इसका उपयोग घरेलू घर के साथ साथ चूल्हे और भट्टियों में औद्योगिक रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। और इसका हम विभिन्न प्रकार की मेटल्स स्पेशली स्टील के निर्माण में भी किया जाता है। यह कार्बन का लगभग प्योर यानी कि एकदम लगभग शुद्ध रूप होता है। किसका? कार्बन का शुद्ध रूप होता है। क्या? कोक। तो ये कोक के सारे के सारे क्या रहे अभिलक्षणों और उपयोग के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ, पेट्रोलियम निर्माण के प्रक्रम को समझाइए। इसमें क्या होता है दोस्तों, स्पेशली आप समुद्र या महासागर को ले लीजिए, कोई नीली व्हेल मछली है जो तीस हाथियों के बराबर होती है, वो किसी कारणवश मर गई और समुद्र के तली में दब गई, उसके ऊपर रेत आ गई, ठीक धीरे धीरे वह नीचे दबती गई, जिसके कारण उसका तापमान बढ़ता गया, उच्च दाब हो जाएगा, वायु की अनुपस्थिति होगी, उसका शरीर धीरे धीरे पेट्रोलियम और विभिन्न प्रकार की प्राकृतिक गैसों में परिवर्तित हो जाएगा। पेट्रोलियम का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीवों से हुआ था। जब ये जीव मृत हुए, इनके शरीर समुद्र के पेंदे में जाकर यानी कि तली में जाकर जम गए और फिर रेत तथा मिट्टी की तहों द्वारा ढक गए। लाखों वर्षों में वायु की अनुपस्थिति, उच्च ताप और उच्च दाब ने मृत जीवों को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में दोस्तों बदल दिया। पेट्रोलियम खारे पानी की तुलना में हल्का है, इसलिए इस पर तैर सकता है। क्या तैरता है दोस्तों। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है दोस्तों, नौ नंबर एक क्वेश्चन दिया गया है। निम्नलिखित सारणी में उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक भारत में विद्युत की कुल कमी को दिखाया गया। इन आंकड़ों को ग्राफ द्वारा आलेखित करिए। वर्ष में कमी की प्रतिशतता को वाई अक्ष पर तथा वर्ष को वर्ष को एक्स अक्ष पर आलेखित करिए। ये दोस्तों रहा है, देखिए किस तरीके। 2004 में 7.8 रही है, ठीक है दोस्तों। 2005 में 8.6 रही है, 2006 में 9 रही है, 2007 में 9.5 रही है, 2008 में 9.9 रही है और 2009 में 11.2 रही है, 2010 में 10 दस रही है। यानी कि दोस्तों कहाँ तक बढ़ी है, यह बढ़ी रही है 2009 तक, इसके बाद यह कम हुई है। इस तरीके से ग्राफ ऊपर उठता जाएगा और 2010 में हल्का सा नीचे आ जाएगा। ये दोस्तों ग्राफ आपको ही बनाना है, ठीक है दोस्तों।
उम्मीद है कि ये क्लास आपको बहुत पसंद आई होगी। इसी तरीके के NCERT की सारी क्लासें आपको लगातार मिलती रहेंगी। दोस्तों, यह स्पेशल किसके लिए है? यूपीएससी यानी कि civil services, PCS, all state का, supertet, railway group D, PGT और टीजीटी, इवन जितने भी एग्जाम होते हैं जिनमें साइंस आती है, सभी के लिए बहुत अहम है। बस आपको दोस्त करना क्या है, इस क्लास को अधिक से अधिक लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। दोस्तों जय हिंद।